अस्सलामुअलैकुम everyone, hope you all are doing well. Welcome back to my channel Rabia's diary. तो जी आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी high neck collar. तो जी फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं, आपने वीडियो एंड तक लाजमी देखनी है। और जी बैक साइड पे हमारी ये ज़िप यूज़ होगी और फ्रंट साइड की अब हम मार्किंग करते हैं नेक की। अगर आप थोड़े पतले हैं मतलब नॉर्मल है तो आप 2.5 इंच इसकी चौड़ाई रख सकते हैं। अगर आप थोड़े हेल्दी हैं तो आप तीन इंच पे निशान लगाएंगे। मैं 2.5 इंच पे इधर निशान लगा रही हूँ। अब हम छोटा सा इधर बैक और फ्रंट पे कट लगा लेंगे इस तरह से, ताकि हमें निशानी हो जाए कि हमने बैक से भी इतना ही इसको चौड़ा रखना है। इस तरह से हम छोटे से कट लगाएंगे। अब हम फ्रंट साइड पे इसकी डीपनेस का निशान लगाएंगे कि हम इसको कितना डीप रखेंगे, क्योंकि ये high neck collar होता है तो इसको ज़्यादा डीप नहीं रखते। अगर आप हेल्दी हैं तो आप 3.5 इंच पे लगाएंगे, अगर आप नॉर्मल हैं तो आप 3 इंच पे लगाएंगे। तो मैंने 3 इंच पे इधर लगा लिया निशान इस तरह से, और अब हम इसकी गुलाई कर देंगे। आपने ज़्यादा डीप इसको बिल्कुल भी नहीं रखना, और क्योंकि ये नेक कॉलर जो होता है बिल्कुल गर्दन के साथ जुड़ा हुआ होता है। इस तरह से हमने फ्रंट की मार्किंग किया और अब हम सिर्फ फ्रंट की ही कटिंग करेंगे। इस तरह से आपने बैक की इतनी डीप कटिंग नहीं करनी। अब हम बैक साइड की मार्किंग करेंगे और कटिंग करेंगे। बैक साइड से भी हम इसको बिल्कुल ज़्यादा डीप नहीं रखते। बैक साइड से मैं एक इंच पे निशान लगाऊंगी इस तरह से और मैं इसकी गुलाई कर दूंगी। आप लोग अगर हेल्दी हैं तो आप 1.5 इंचज़ पे निशान लगा लें। इस तरह से गुलाई हो गई, इसकी भी कटिंग कर दूंगी। ये मेरी फ़्राक का ब्लाउज़ है, मतलब फ़्राक की बॉडी है जिसकी मैं कटिंग कर रही हूँ। इसकी पूरी फुल लुक फ़्राक की और stitching मैंने वीडियो में शेयर की है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो जी ये देखिए, अब बैक साइड पे हमारी ज़िप लगेगी। आप चाहें तो पूरी नीचे तक ज़िप लगा सकते हैं, पर मेरी ज़िप मेरे पास थोड़ी सी छोटी थी तो जिधर तक ये पूरी आएगी मैं उधर इस तरह से मार्क कर लूँगी और इसको सेंटर में से कटिंग कर देंगे। जिधर तक हमारी ज़िप लगनी है उधर तक हम इसकी कटिंग कर देंगे सेंटर से। और अब हम एक पट्टी लेंगे, इस तरह से तीन चार इंच चौड़ी पट्टी लेंगे जो हमने इसके नीचे रख के लगानी है। ज़िप लगाने के बहुत ज़्यादा तरीके होते हैं। इधर जो मैं लगा रही हूँ, जिस तरीके से ज़िप लगाऊंगी वो बहुत ही ज़्यादा इजी मेथड है। तो जी इस तरह से हमने कपड़ा नीचे रख लेना है और सिलाई लगा लेनी है। हमने कपड़े को नीचे की तरफ रखना है और ब्लाउज़ की उल्टी साइड ऊपर रखनी है इस तरह से, ताकि जब हम नीचे वाले कपड़े को फ़ोल्ड करें तो वो फ़ोल्ड होकर उल्टी साइड पे आ जाए। इस तरह से हमने इसकी सिलाई लगा ली, थोड़ा थोड़ा मार्जिन लेते हुए। अब इसको सेंटर में से इस तरह से कटिंग कर देंगे हम और फिर इसको फ़ोल्ड करेंगे थोड़ा सा अंदर की तरफ इस तरह से, और इसके ऊपर कॉर्नर पे रख के भी एक सिलाई लगा देंगे ताकि ये अच्छी तरह से बैठ जाए और सेट हो जाए। इसकी सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको अंदर की तरफ फ़ोल्ड कर देंगे सारे कपड़े को और आयरन की हेल्प से इसको अच्छी तरह से सेट कर देंगे।
वीडियो को एंड तक लाजमी देखा करें, फिर ही आप लोगों को अच्छी तरह से समझ आएगी कि किस तरह से ये नेक का डिज़ाइन बना है और किस तरह से हमने इसकी मेजरमेंट की है। तो जी ये देखिए, मैंने आयरन की हेल्प से इसको अच्छी तरह से सेट कर लिया और कपड़े को अंदर की तरफ सारा फोल्ड कर दिया है। अब जो हमने कपड़ा लगाया है उसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगा लिया मैंने। अब हम ज़िप लगाएंगे। हमने शर्ट की सीधी साइड रखनी है और ज़िप की भी सीधी साइड रखनी है और बिल्कुल साथ साथ आधे पाँव के साथ इसको सिलाई लगाते जाना है। इस तरह से होप्स हो आप लोगों को अच्छी तरह से समझ आ गई हो। हमने ज़िप भी सीधी रखनी है और हमने अपनी शर्ट की साइड भी सीधी रखनी है इस तरह से, और बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगाते जाना है। आधे पाँव के साथ ये सिलाई लगती है इस तरह से जी। हम अच्छी तरह इसको सेट करते जाएंगे और साथ साथ सिलाई लगाते जाएंगे और हमारी ज़िप लग जाएगी। ये ज़िप लगाने का सबसे ज़्यादा आसान तरीका है, ये कोई भी लगा सकता है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। इस तरह से जी ज़िप लग चुकी है हमारी। अब हम कॉलर लगाएंगे इसका। हमारी नीट एंड क्लीन ज़िप लग चुकी है। बहुत ही आसान तरीके के साथ आप लोग ये मेथड ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही इजीली ज़िप लग जाती है। किसी भी तरह आपने अगर शर्ट पे लगानी है, ब्लाउज़ पे लगानी है या अब हम बैक और फ्रंट को इस तरह से जोड़ लेंगे और तीरे पे सिलाई लगा देंगे। अभी हम सिर्फ तीरे की सिलाई लगाएंगे, फिटिंग की सिलाई नहीं लगाएंगे। तो जी ये देखिए, मैंने फटाफट से तीरे की सिलाई लगा लिया इधर और मैंने बैक फ्रंट को जोड़ लिया है। अब हम इसके कॉलर का साइज़ लेंगे और कॉलर का साइज़ लेने का तरीका अब मैं आपको बताऊंगी। ये सबसे मेन पॉइंट है कि हम कॉलर के कॉलर का साइज़ किस तरह से लेते हैं। इस तरह ये हमारा तैयार हो चुका है। अब थोड़ी सी ज़िप खोलेंगे और इंची टेप के साथ इसके कॉलर का साइज़ ले लेंगे। हमने जहाँ से ज़िप स्टार्ट हुई है उधर से रखना है इंची टेप को। आपने कपड़े को बिल्कुल भी नहीं खींचना, हल्के हाथों के साथ इस तरह इसका साइज़ लेना। अगर आप खींचेंगे तो वो ज़्यादा हो जाएगा। इस तरह से हल्के हाथों के साथ आप लोगों ने इसको पकड़ते जाना है और गुलाई में इसका साइज़ ले लेना है। जी मेरा थर्टीन पॉइंट फाइव आया है। इस तरह से आप लोगों ने अपने अकॉर्डिंग लेना है अपना पूरा साइज़। तो इस तरह से जी ये देखें थर्टीन पॉइंट फाइव, साढ़े तेरह इंच मेरा आ गया कॉलर का साइज़। हम बुकरम लेंगे, आप लोग चाहें तो सादी बुकरम ले लें या मर्दाना बुकरम ले लें। अगर आप मर्दाना बुकरम लेंगे तो वो ज़्यादा अकड़ जाती है और वो गर्दन पे उलझन करती है, तो आप सादी बुकरम ही लीजिएगा। इस तरह से मैंने साढ़े तेरह इंच लंबाई ले लिया और मैंने इसकी चौड़ाई ली है डेढ़ इंच। आप लोग ज़्यादा या कम भी ले सकते हैं, ये आप लोगों की अपनी मर्ज़ी है। अब डबल फोल्ड कपड़े के ऊपर रख के इसको पेस्ट करेंगे और पहले हम इसकी खुली वाली साइड से इसको पकड़ेंगे और थोड़ी सी गुलाई कर देंगे, हल्की सी गुलाई में शेप दे देंगे, ये अच्छी लगती है। तो जी इस तरह से हम इसको पेस्ट कर लेंगे डबल फोल्ड कपड़े के ऊपर और इसको इस तरह से सिलाई लगा लेंगे।
मैंने सिलाई लगा के इसको सीधा कर लिया और आयरन की हेल्प से इसको अच्छी तरह से सेट कर लिया। अब हम इसको लगाना स्टार्ट करेंगे जिधर से हमारी ज़िप लगी है। इस तरह से हमने बहुत ज़्यादा कपड़ा, कमीज़ का कपड़ा इसमें ज़्यादा नहीं लेना, हल्का हल्का कपड़ा लेना है। इस तरह से जिधर से हमारी ज़िप स्टार्ट हुई है उधर से ही हमने अपने कॉलर को लगाना स्टार्ट करना है। इस तरह से आप लोगों को मैं फिर बता रही हूँ, नीचे जो हमारी शर्ट का कपड़ा वो हमने ज़्यादा नहीं दबाना, सिलाई के अंदर थोड़ा थोड़ा लेंगे। इस तरह से जी हम गुलाई में अब अपना कॉलर अटैच कर लेंगे। ये सिलाई लगाते हुए हमने एक और बात का ख्याल रखना होता है कि हमने ना तो शर्ट के कपड़े को खींचना है और ना ही हमने अपने कॉलर को खींचना है। तो जी अगर हम खींचेंगे तो हमारी शर्ट का कपड़ा ज़्यादा हो जाएगा और हमारा कॉलर छोटा हो जाएगा। बिल्कुल हल्के हाथों के साथ ही हमने सिलाई लगा ली ताकि हमारा एंड से शुरू तक, शुरू से एंड तक हमारा कॉलर परफेक्ट पूरा आ जाए। तो जी मैंने एक सिलाई लगा के कॉलर तो शर्ट के साथ अटैच कर लिया। अब मैं आयरन की हेल्प से इसको अच्छी तरह से प्रेस करूँगी और इस तरह से बाकी जो उल्टी साइड पे ये कपड़ा है इस तरह से इसको सेट करके इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे और हमारा कॉलर भी लग जाएगा। मैं फटाफट से सिलाई लगा लेती हूँ। तो जी ये देखिए इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली और मेरा कॉलर भी लग चुका है, नीट एंड क्लीन, कोई सिलवट कोई बाल कहीं भी नहीं आया। तो जी इसी तरह अगर आप सेम मेथड के साथ अपना बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा और इजीली बन जाता है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। होप सो आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लाजमी बताया करें कि आपको वीडियो कैसी लगी और आप नेक्स्ट क्या सीखना चाहते हैं, आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताया करें, मैं आपके लिए वीडियो बनाऊँगी। तो जी एंड में अपनी पिक्चर अटैच कर दूँगी, आप देख लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।